हेलो दोस्तों, नमस्कार। यूपी बोर्ड परीक्षा सर पर है, सोचा आपको एक महत्वपूर्ण जानकारी दे दूं। यूपी बोर्ड में एक बड़ा बदलाव हुआ है। यूपी बोर्ड हाई स्कूल व इंटर परीक्षा 2020 में परीक्षार्थियों को जूते पहनकर परीक्षा कक्ष में बैठने की अनुमति मिलेगी। पहले नहीं मिलती थी, लेकिन अब मिलेगी। माध्यमिक शिक्षा परिषद ने सुझाव दिया है कि परीक्षा कक्षों में प्रवेश के पहले ही परीक्षार्थियों के जूते मोजे उतरवा कर चेक कर लिए जाएं। परीक्षा के दौरान जूते मोजे पहनने दें, इससे न तो परीक्षार्थियों को कोई असुविधा होगी और न परीक्षा की पवित्रता एवं शुचिता पर कोई सवाल उठेगा। केंद्रों पर रहेगी विशेष नज़र। संवेदनशील और अति संवेदनशील परीक्षा केंद्रों पर स्टैटिक मजिस्ट्रेट तैनात किए जाएंगे। कंट्रोल रूम में परीक्षा की निगरानी सीसीटीवी कैमरे की मदद से की जाएगी। पंद्रह सोलह केंद्रों की कंप्यूटर अथवा स्क्रीन पर निगरानी के लिए राजकीय विद्यालय के दो शिक्षक तैनात किए जाएंगे। धारा 144 होगी लागू। बोर्ड ने साफ किया है कि परीक्षा केंद्रों पर सीसी कैमरे, राउटर, वॉइस रिकॉर्डर अवश्य होने चाहिए। वेब कास्टिंग द्वारा पारदर्शितापूर्ण नकल विहीन परीक्षा के लिए केंद्रों की निगरानी की जाएगी। छात्रों का सिटिंग प्लान अनुक्रमांक के आधार पर क्रमानुसार मिश्रित बनाया जाए। इसके अलावा केंद्रों के आसपास बाहरी लोगों को इकट्ठा न होने दिया जाए। सौ मीटर की परिधि में धारा 144 का पालन कराया जाएगा। डीआईओएस ने मांगी मिशन टॉपर की स्थिति। राजधानी के होनहार छात्र छात्राओं को यूपी मेरिट में पहुंचने के लिए जिला विद्यालय निरीक्षक के स्तर पर मिशन टॉपर की शुरुआत की गई थी। इसके तहत मेधावी छात्रों को पहचान करना, प्री बोर्ड परीक्षार्थियों का आयोजन, Model paper से तैयारी, काउंसलिंग सेशन से लेकर कमज़ोर बच्चों के लिए उपचारात्मक शिक्षण की व्यवस्था की जानी थी। डीआईओएस ने दिसंबर के पहले सप्ताह में इसके लिए निर्देश जारी किए थे। रविवार को पत्र जारी कर डीआईओएस ने सभी स्कूलों में स्थित का ब्यौरा मांगा है। यह जानकारी तेरह जनवरी तक उपलब्ध करानी होगी। तो दोस्तों, ये छोटी सी बदलाव हुई है। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। आगे भी ऐसा वीडियो मिलते रहेंगे। आपसे अगले वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।